हेलो my dear student, आपका होम क्लासेज में स्वागत है। आप देख रहे हैं यूपी बोर्ड के महत्वपूर्ण प्रश्न जो आने वाले हैं इस वर्ष board exam में, जिनकी प्रबल संभावनाएं हैं। तो देर न करते हुए चैप्टर शुरू करते हैं। उसके पहले आइंस्टाइन का महान विचार कि आप तब तक फेल नहीं होते जब तक कि आप प्रयास करना नहीं छोड़ते। आप मेहनत इसी तरीके से लगातार मेहनत करते रहें। अब हम चैप्टर नंबर 5 के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को देखते हैं। इसके पहले का भाग बन चुका है, दूसरा भाग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह, कि वंशागत की इकाई क्या है। वंशागत यानी कि जब लक्षण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पे ले जाने के लिए कौन जिम्मेदार होता है, ये प्रश्न पूछा गया है। तो आपको भी पता है कि मेंडल ने कि जो लक्षण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी ले, ले जाते हैं उनको मेंडल ने कारक कहा था। बाद में पता चला कि ये कारक ही क्या है, वास्तव में जीन है, और जीन ही एक लक्षण को दूसरी पीढ़ी तक ले जाते हैं, इसीलिए जीन को वंशागत की इकाई यानी यूनिट कहा जाता है। तो ये प्रश्न कभी-कभी बहुविकल्पी में पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 14, मेंडल के एकल क्रॉस में मटर के लंबे व बौने पौधे का फिनोटाइप अनुपात क्या होता है। फिनोटाइप यानी ऐसे लक्षण जो बाहर से देखते ही प्रकट हो जाएं, यानी दृश्य प्रारूप, उसको देखते ही हमको लक्षण पता चल जाए, उसको हम फिनोटाइप कहते हैं। बात हो रही है मोनो एक संकर क्रॉस की, जिसको मोनो हाइब्रिड क्रॉस कहते हैं। एक संकर क्या क्रॉस क्या होता है कि जब हम एक लक्षणों को लेके क्रॉस करते हैं, जैसे लंबे पौधे और मटर के बौने पौधे के बीच क्रॉस कराते हैं, तो आपको भी पता है लंबा पौधा क्या होता है, कैपिटल टी कैपिटल टी, और स्मॉल टी को हम किससे प्रदर्शित करते हैं, बौने पौधे के। इनके बीच जो गैमीट बनते हैं, युग्मक बनते हैं, कैपिटल टी कैपिटल टी, और यहाँ जो बनेगा स्मॉल टी स्मॉल टी। आपको भी पता है कि एफ वन में, एफ वन पीढ़ी में जो सभी मटर के पौधे होते हैं वो क्या होते हैं, कैपिटल टी और स्मॉल टी लिए रहते हैं। यानी एफ वन की प्रथम पीढ़ी में जो सभी पौधे क्या होते हैं, प्रभावी क्या होते हैं, संकर लंबे होते हैं। संकर लंबे इसलिए क्योंकि यहाँ पे क्या है, एक, एक जीन क्या है कैपिटल और दूसरा जीन अलील क्या है स्मॉल टी। कैपिटल टी क्या लिया हुआ है, प्रभावी लक्षण, स्मॉल टी क्या लिया हुआ है, जो है अप्रभावी लक्षण। आपको भी पता है कि स्मॉल टी अपने लक्षण को प्रदर्शित नहीं कर पा रहा है यहाँ पे, इसी वजह से ये अप्रभावी है। जब इसका हम एफ टू जनरेशन में देखते हैं तो एफ टू जनरेशन में जो हमको ग्राफ मिलता है, इधर कैपिटल टी स्मॉल टी युग्मक हो जाएंगे, इधर क्या हो जाएगा कैपिटल टी स्मॉल टी। जब इनको आपस में मिलाते हैं तो ये कैपिटल टी स्मॉल टी, ये कैपिटल टी कैपिटल टी यहाँ मिल जाएगा, कैपिटल टी और ये स्मॉल टी, और फिर यहाँ पे स्मॉल टी और स्मॉल टी। इस तरीके से मिलेगा कि एक पौधा क्या होगा, शुद्ध लंबा, दो पौधे क्या होंगे, संकर लंबे, एक पौधा क्या होगा, बौना यानी डॉफ होगा। तो जो अनुपात निकल के आता है लंबे पौधों का फिनोटिपिक अनुपात, फिनो दृश्य प्रारूप अनुपात कितना आता है, थ्री इस टू वन। तो यह इस तरीके से कि एक संकर क्रॉस का जो अनुपात आता है मेंडल के नियम के अनुसार वो क्या आता है, तीन अनुपात एक। अगला प्रश्न हम देखते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रह, सहप्रभाविता किसे कहते हैं? सहप्रभाविता इंग्लिश में इसको हम कहते हैं कोडोमिनेंस। कोडोमिनेंस को उदाहरण से आपको बताना है। यह क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, इसको हम लोग देखते हैं कि कोडोमिनेंस क्या होता है। सह माने बेटा, सह माने होता है साथ साथ, और प्रभाविता माने प्रभावी लक्षण को प्रकट करना। यानी जब दोनों जनकों के लक्षण एफ वन पीढ़ी में साथ साथ प्रकट हों तो उसी को हम क्या कहते हैं, सहप्रभाविता। यह देखा किसमें जाता है, रक्त में। आप लोग देख रहे होंगे ग्राफ में कि जो जो ब्लड ग्रुप होता है वह ब्लड ग्रुप में ए बी ओ करके समूह होते हैं, रक्त समूह होते हैं। इनको तीन जीन नियंत्रित करते हैं। एक जीन होता है आई ए अलील, दूसरा क्या होता है आई बी, और तीसरा क्या होता है स्मॉल आई। ये दोनों अलील क्या है, प्रभावी हैं। ये दोनों अलील प्रभावी हैं, जबकि ये क्या है, अप्रभावी अलील है। अब होता क्या है कि जब इंसान का यदि आई ए एलील मिले युग्मक में और दूसरे युग्मक में क्या मिले, आई बी एलील मिले, जब ये दोनों साथ में किसी संतान में आते हैं, बच्चे में आई ए और आई बी जब साथ में आ जाते हैं तो ये दोनों लक्षण अपने प्रकट करते हैं। ये दोनों लक्षण किस तरीके से प्रकट कर, करते हैं आपको भी पता है। आरबीसी, आरबीसी के ऊपर क्या है, चारों तरफ से एक कवर होती है जिसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन या प्लाज्मा झिल्ली कहते हैं। इसके ऊपर आई जे क्या बनाता है, शुगर की एक चेन बनाता है, आई बी एक शुगर की चेन बनाता है। तो ये दोनों क्या होते हैं, आरबीसी के मेम-, आरबीसी के मेम्ब्रेन के ऊपर शर्करा का निर्माण यानी शुगर का निर्माण करते हैं और दोनों साथ साथ अपने लक्षण प्रकट कर रहे हैं, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, सहप्रभाविता कहते हैं। यह भी इंपॉर्टेंट बहुत क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि एक शिशु का रुधिर वर्ग ओ है। आप भी समझ लेते हैं, इसको हम अच्छे से समझ लेते हैं। ब्लड के बारे में जब हम लोग पढ़ रहे हैं, प्रश्न क्या है, एक शिशु का शिशु का रुधिर वर्ग ओ है, यदि पिता व माता के रुधिर वर्ग क्रमशः ए और बी हैं तो उनके जनकों के जीनोटाइप और उनकी अन्य संतति में जीनोटाइप का पता कीजिए कि क्या होगा। एक प्रश्न में दिया गया है कि एक संतान है, उसको ओ ब्लड ग्रुप है उसका, तो ब्लड ग्रुप यानी रक्त समूह क्या है, ओ है।
क्लियर। अब इसमें आपको भी पता है दोनों एलील क्या होंगे, अप्रभावी होंगे। क्यों? क्योंकि जब दो अप्रभावी एलील मिलते हैं तभी क्या होता है, ओ ब्लड ग्रुप का समूह होता है। अब इसमें कहा गया है कि जो पिता का ब्लड ग्रुप है वह क्या है, ए है, और माता का, पिता का जो ब्लड ग्रुप है वह क्या है, ए है, और माता का ब्लड ग्रुप क्या है, बी है। तो यहाँ पे जो अलील आएंगे वो आएगा ए, आई ए और स्मॉल आई, और ये बी में क्या होगा, आई बी और स्मॉल आई, ये इनके अलील होंगे। अब इनका हम पुनेट स्क्वायर बनाते हैं, यानी आपको भी पता है जब ये युग्मक बनेंगे तो अलील अलग अलग हो जाएंगे। तो पिता के जो अलील होंगे वो इस तरीके से युग्मक में जाएंगे, स्मॉल रहेगा ये, यहाँ पे आई बी और आई ए रहेंगे। इस तरीके से आप मेंडल के पुनेट स्क्वायर के बारे में अच्छे से समझ रहे होंगे। जब इन एलील्स को मिलाते हैं, संतान है, ये क्या है, ये हो गए पिताजी नर और ये माताजी फीमेल। जब इनको युग्मकों को आपस में मिलाएंगे तो एलील कौन सा आएगा, आई ए आई बी। और जब ये दोनों एलील प्रभावी हैं, अभी हम लो, हम लोगों ने देखा कि सप्रभाविता में ये दोनों लक्षण प्रकट करेंगे, तो उस, उस जो संतान होगा उसका ब्लड ग्रुप क्या होगा, ए बी। जब आई बी और आई मिलेगा स्मॉल आई, तो यहाँ पे इस संतान का ब्लड ग्रुप क्या होगा, बी। आपको समझ में आ रहा होगा। इसी तरीके से आई ए और आई जब मिलेगा तो आपको आप ये बताएं कि यहाँ पे ब्लड ब्लड ग्रुप क्या आएगा, तो वो आएगा कैपिटल ए यानी ए ब्लड ग्रुप। इसी तरह से स्मॉल आई स्मॉल आई मिलेंगे तो आपको पता है वो ब्लड ग्रुप क्या होगा, ओ होगा, जो कि प्रश्न में दिया हुआ है कि उस संतान का एक ब्लड ग्रुप ओ है, तो बाकी जो बच्चे पैदा होंगे वो किस समूह के होंगे या उनके पास कौन सा ब्लड ग्रुप होगा। तो उस बच्चों के पास कौन सा ब्लड ग्रुप होगा, ए बी, बी और ए। तो लिख सकते हैं कि जो संतति होगी उसमें, उसमें ए बी और ए बी ब्लड ग्रुप होगा इसके अतिरिक्त। तो यहाँ पे इस तरीके से हम ब्लड ग्रुप के किसी भी क्वेश्चन को दिए होंगे तो आपको करना क्या है, उनके एलीलों को अलग करके इस तरीके से पुनेट स्क्वायर बना के आपस में जब मिला देंगे तो आई ए और आई बी ये दोनों क्या हैं, प्रभावी एलील हैं, ये अपने लक्षण प्रकट करते हैं। और स्मॉल आई तभी अपने लक्षण प्रकट करेंगे जब दोनों अप्रभावी एलील साथ में हैं, तभी यहाँ पे कौन सा ब्लड ग्रुप आया, ओ ब्लड ग्रुप आया। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर सोलह हो चुका है यहाँ पे। अब प्रश्न नंबर सत्रह को देखते हैं, मेंडल के द्विसंकर क्रॉस का क्या अनुपात होता है। मेंडल का जो डाई हाइब्रिड क्रॉस होता है उसका अनुपात आपको भी पता है, नहीं पता है तो जान लीजिए, nine is to three is to three is to one, नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक। यह एक नंबर पे भी क्वेश्चन आ सकता है, बहुविकल्पी भी आ सकता है कि मेंडल के द्विसंकर क्रॉस का क्या अनुपात होता है, फिनोटाइप अनुपात। तो नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक, यह बहुत महत्वपूर्ण है।
अब हम बात करते हैं प्रश्न नंबर 18 की कि मेंडल के स्वतंत्र व्यूहन के नियम की व्याख्या कीजिए। यह मेंडल का तीसरा नियम है जिसको स्वतंत्र व्यूहन, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, यह नियम आप ग्राफ में देख रहे होंगे। तो इस तरीके से इसमें मेंडल ने दो लक्षणों को लेकर क्रॉस कराया था, एक कौन से मटर के आकार को लिया था और दूसरा मटर के रंग को। जब हम आकार की बात करते हैं तो मटर गोल और झुर्रीदार थे, और जब रंग की बात करते हैं तो मटर हरा और पीला था। अब उसका बेटा किस तरीके से एफ वन में बनता है और कैसे उसमें गैमीट बनते हैं, यह महत्वपूर्ण है। अगर हम बात करते हैं, एक जगह हम लेते हैं मटर जो है वह क्या लेते हैं, गोल लेते हैं और पीला लेते हैं, ठीक। और दूसरी जगह मटर क्या है, झुर्रीदार है, झुर्रीदार है और क्या है, हरा है। आपको भी पता है गोल को राउंड, तो इसको आर आर से प्रदर्शित करते हैं, कैपिटल आर से। पीला येलो, तो ये भी प्रभावी लक्षण है। तो इस तरीके से एलील होंगे इसमें, ये दोनों लक्षण प्रभावी हैं आकार में मटर के। और झुर्रीदार है तो स्मॉल are से, और हरा है तो स्मॉल वाई से। ये इस तरीके से दोनों में द्विसंकर क्रॉस में दोनों अलील होंगे। अब महत्वपूर्ण होता है इसमें युग्मक निर्माण, कि जब इस मटर के फूल में अर्धसूत्री विभाजन होगा तो युग्मक का गैमीट का निर्माण कैसे होता है, ये महत्वपूर्ण है। जब इसमें हम गैमीट का निर्माण करेंगे तो हमको चार प्रकार से गैमीट मिलते हैं। पहला, अभी तो यहाँ पे हमको सिर्फ दो ही गैमीट मिलेंगे, यहाँ पे हमको सिर्फ दो गैमीट मिलेंगे, एक कैपिटल आर और कैपिटल वाई का, क्योंकि बाकी कॉमन है। और यहाँ पे जो युग्मक मिलेंगे, यहाँ युग्मक का निर्माण हम कर दे रहे हैं, तो यहाँ क्या होगा, कैपिटल आर कैपिटल वाई, और यहाँ पे क्या होगा, स्मॉल आर स्मॉल वाई, ये होगा। जब ये दोनों मिलेंगे तो एफ वन पीढ़ी होगा। जब इनमें क्या कराया जाएगा, पर परागण। यहाँ पे जब हम पर परागण कराते हैं, क्रॉस पॉलिनेशन, तो ये दोनों अलील आपस में मिलेंगे, तो एफ वन में जो जीन आएंगे, अलील आएंगे, वो क्या होगा, capital R small R capital Y small Y, ये अलील आएंगे। ये इस तरीके से आप ग्राफ में, चित्र में भी देख रहे होंगे कि जो एफ वन में आते हैं वह मटर के पौधे क्या होंगे, उसके पास allele capital R small R capital Y और स्मॉल वाई। इसमें जो मटर का बीज होगा वह क्या होगा, गोल होगा और पीला होगा। क्यों? क्योंकि यह दोनों लक्षण के जो एलील हैं कैपिटल आर और कैपिटल वाई, ये क्या हैं, प्रभावी हैं, तो यही लक्षण एफ वन में प्रकट करेंगे। अब एफ वन में होने के बाद इनमें होता है युग्मक का निर्माण। इस इन, इनके बीजों को बोया गया और फिर इसमें फूल बने, तो इसमें जो युग्मक बनता है वो पहला युग्मक होगा कैपिटल आर और कैपिटल वाई, फिर हम ले लेते हैं कैपिटल आर और स्मॉल वाई, और इसी तरीके से स्मॉल आर कैपिटल वाई, और स्मॉल आर स्मॉल वाई। ये सबसे महत्वपूर्ण है इस पूरे क्वेश्चन में। और जो आप ग्राफ देख रहे हैं कि इस तरीके से हमको 16 मटर के बीज मिलते हैं और उनका अनुपात नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक आता है। तो वो कैसे आता है कि जब इन चार युग्मक को ध्यान से समझिएगा, पहला युग्मक होगा capital R capital Y capital R capital Y, फिर अब कैपिटल वाई की जगह स्मॉल वाई ले लिए तो कैपिटल आर स्मॉल वाई, अब ये दो वेरिएशन पूरे हो गए। फिर क्या हुआ, स्मॉल आर ले लिए और कैपिटल वाई, फिर स्मॉल आर और स्मॉल वाई, इसके अलावा पांचवा युग्मक बन ही नहीं सकता। तो इस तरीके से चार इधर बनते हैं, फिर चार दूसरे, यानी ये स्त्री केसर में बनेंगे, इसी तरीके से चार किस में बनेंगे, पुंकेसर में। इसी तरीके से मेल और फीमेल का जो ये ग्राफ इस तरीके से मिला के दिखाया गया है, तो हमको अलग-अलग करके नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक में हमको इस तरीके का क्या होता है, कम कॉम्बिनेशन या रेशियो प्राप्त होता है। इसी को मेंडल के डाई हाइब्रिड क्रॉस कहते हैं या इसी को स्वतंत्र अव्यूहन का नियम भी कहते हैं। तो ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब बात आती है अगले क्वेश्चन पे, मेंडल के नियमों को पुनः कब खोजा गया? आपको भी पता है कि मेंडल ने अपने प्रयोग जब सात वर्षों तक किए थे तो उनकी मृत्यु हो गई थी अठारह सौ चौरासी में। फिर उन, उनके नियमों को उन्नीस सौ ईस्वी में पुनः ह्यूगो डी व्रीज, कार्ल कोरेंस और वॉन सेरमाक के द्वारा पुनः खोजा गया था। ये तीन वैज्ञानिक ह्यूगो डी व्रीज, सेरमार्क और कार्ल कोरेंस, ये वैज्ञानिक, तीनों वैज्ञानिकों ने मेंडल के नियम को पुनः दिया और मेंडल के इस तीन नियम को प्र-, प्रतिपादित किया, प्रभाविता का नियम, स्वतंत्र व्यूहन का नियम और अगला है पृथक्करण जो बीच में बीज संयोजन का नियम। प्रश्न नंबर 20, क्रोमोसोम सिद्धांत किसने दिया? क्रोमोसोम सिद्धांत देने वाले सटन और बावेरी। सटन यानी वाल्टर सटन और थियोडोर बोवेरी ने 1902 ईस्वी में क्या दिया था? क्रोमोसोम सिद्धांत दिया था। तो ये महत्वपूर्ण है, ये यूपी बोर्ड एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर 21, संलग्नता लिंकेज शब्द क्या है या लिंकेज शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो आपको बता दें टी एच मॉर्गन एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने लिंकेज शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया और उनको लिंकेज का कि उन्होंने लिंकेज को बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया। क्वेश्चन नंबर 22, मॉर्गन ने अपने प्रयोग किसके ऊपर किए? तो टी एच मॉर्गन ने अपने सारे प्रयोग फल मक्खी के ऊपर किए, जिसको, जिसका वैज्ञानिक नाम ड्रोसोफिला मिलेनोगैस्टर है। अब क्वेश्चन नंबर 23, ये शॉर्ट नोट्स में या टिप्पणी में पूछ लिया जाता है कि बहुजीनी वंशागत किसे कहते हैं। बहुजीनी वंशागत, इसको हम समझते हैं कि जब बहुजीनी वंशागति यानी जब बहुत से जीन हों और किसको निर्धारित कर रहे हैं, एक लक्षण को। बहुजीनी वंशागति, बहुजीनी वंशागति क्या होता है इसको समझते हैं। त्वचा का रंग इसका उदाहरण है। त्वचा का रंग, त्वचा के रंग में तीन जीन होते हैं, ए बी सी। आपको भी पता है हम लोग जितने अभी तक प्रयोग पढ़ रहे थे उसमें दो अलील होते हैं, एक प्रभावी या अप्रभावी। तो यहाँ पे क्या बताया गया कि त्वचा के रंग को तीन जीन क्या होते हैं, निर्धारित करते हैं, capital A capital B capital C. अगर ये स्मॉल में रहें तो ये क्या कहलाएंगे, अप्रभावी। स्मॉल में रहेंगे तो अप्रभावी। अब क्या होता है कि ऐसे लक्षण जो ए, तीन या तीन से अधिक जीनों के द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, बहुजीनी लक्षण कहते हैं। और जब ये लक्षण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक जाते हैं तो इसी को हम क्या कहते हैं, बहुजीनी वंशागति। तो ये समझ में आ गया होगा कि बहुजीनी वंशागति क्या होता है कि जब कोई लक्षण तीन या तीन से अधिक जीनों के द्वारा नियंत्रित होते हैं तो इसको हम क्या कहते हैं, बहुजीनी लक्षण। और इसका एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी जाना क्या कहलाता है, बहुजीनी वंशागति। अब क्वेश्चन नंबर 24, बहुप्रभाविता किसे कहते हैं, जिसको प्लियोट्रॉपी कहते हैं। बहुप्रभाविता, बहुप्रभाविता यानी यदि किसी व्यक्ति के इंसान में एक अलील में, एक अलील में परिवर्तन हो जाए लक्षण में और उसके द्वारा कई लक्षण उसके शरीर में उत्पन्न हो जाएं तो उसको हम क्या कहते हैं, बहु बहुप्रभाविता। बहुप्रभाविता को हम लोग फिर समझते हैं। बहुप्रभाविता, बहुप्रभाविता में क्या होता है कि एक जीन रहेगा, एक जीन के कारण कई शरीर के लक्षणों का जो होता है या कई उसके ऊपर लक्षण प्रकट होते हैं, एक लक्षण दो, यानी इस तरीके से तीन चार लक्षण उसके शरीर में बदल सकते हैं। इसका उदाहरण क्या है, इसका उदाहरण है फिनाइल कीटोन यूरिया। यह रोग है, यह होता है गुणसूत्र संख्या 12 पे। गुणसूत्र संख्या 12 के क्रोमोसोम में ये जीन पाया जाता है और जब इस जीन में परिवर्तन होता है तो उस बच्चे के मस्तिष्क में फिनाइल एलानिन का क्या हो जाता है, स्टोरेज हो जाता है, जिससे वह बच्चा मंद बुद्धि का हो जाता है, उसके शरीर की त्वचा रूखी हो जाती है, उस पर धग्गे लाल लाल जो होते हैं चकत्ते आ जाते हैं और शरीर सही से प्रक्रिया नहीं कर पाता। इसी वजह से उसमें कई लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं, इसीलिए इसे हम क्या कहते हैं, बहुप्रभाविता कहते हैं। और ऐसे लक्षण क्या कहलाते हैं, बहुप्रभावी लक्षण। तो यहाँ तक ये वीडियो कंप्लीट हो गया। ये सारे नोट्स और इस चैप्टर का फुल जो डिटेल है नीट के लेवल का, वो मेरे telegram channel पे उपलब्ध है, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा। आपको सारे नोट्स biology के ट्वेल्थ के मिल जाएंगे। और ये जो पेपर जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इसके भी पिक आपको मिल जाएंगे। अगर आपको यहाँ असुविधा हो रही होगी तो आप वहाँ पे जाके नोट्स बना लीजिएगा। और अगर आप चैनल में नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank.